Good morning everyone. आज हम पढ़ेंगे English class fifth lesson seven and lesson का नाम है and suddenly its summer. Okay, so let's get started. First here given the first of May and suddenly it's summer, यानी मई के महीने में बेसिकली क्या होता है, समर सीजन होता है, यानी गर्मी का सीज़न होता है। Okay, the potted plants cry out for water. जो भी प्लांट्स होते हैं वो क्या किसके लिए तरस जाते हैं, वो पानी के लिए तरस जाते हैं। And I give them whatever in the tap. Okay, और जो पानी होता है टैप में, नल में, उसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं, उस पौधे को पानी देते हैं। Okay, most of its goes into pudina patch. Okay, यानी सबसे ज़्यादा पानी क्या कौन लेता है, पुदीना क्या करते हैं, ऑब्जॉर्व करते हैं। Pudina needs pots of water. पुदीना को ज़्यादा से ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है। Okay, and it's healthy crop of pudina. और वो क्या था, एक जो पुदीना होती है वो हेल्दी क्रॉप्स है। Okay, enough to give us pudina chutney every day. Okay, और वह हमें प्रतिदिन क्या देती है, पुदीना चटनी देती है। Okay, until we sick of its but I don't get sick of pudina chutney. अगर हम बीमार भी हों, ठीक है, लेकिन पुदीना की चटनी से हमें बीमारी नहीं होती है। It's goes well with almost anythings. Okay, pudina chutney मुझे सबसे अच्छी लगती है। I like the best on a hot butter toast. मुझे हॉट बटर टोस्ट के साथ पुदीना की चटनी काफ़ी अच्छी लगती है। Okay, here most of the trees are now in the new leaf. मई के सीज़न में क्या होते हैं, ढेर सारे पेड़ पौधे जो होते हैं वो नए पत्ते लगे होते हैं उसमें, ठीक है। Flowering candelabras hang from the chestnut tree. Okay, cicadas sing and dark oak tree. Okay, क्या होता है उस समय जो फ्लावर्स होते हैं वो पेड़ से लटके होते हैं और जो झींगुर होते हैं वो गीत गाते हैं ओक ट्री पे। Okay, there come a big fat bumble bee sailing through my open window. इसके बाद क्या होता है, उस गर्मियों के सीज़न में एक बार क्या होता है, big fat bumble bees, okay, यानी भनभनाती हुई मधुमक्खी मेरे विंडो से, मेरे ओपन विंडो से मेरे घर के अंदर में घुस जाती है। Okay, I am a little wary of bees. मैं थोड़ा थोड़ा क्या करता हूँ, वेरी यानी बीज से मैं डरता हूँ। Okay, having been stung a few times, यानी जो भी हमें दो तीन बार डंक मार चुकी हैं। ओके, बट लेकिन as a granny is to say, लेकिन ग्रैंडमा से कहती हैं कि bee venom is good for you, यानी जो बी है यानी मधुमक्खी है वो तुम्हारे लिए अच्छी हैं। Okay, bee keepers, bee keepers क्या होते हैं, जो बी को रखते हैं। ओके, यानी जो बी को पालते हैं, यानी मधुमक्खी को जो पालते हैं। Long life to you. I stick to lady birds. Okay, plenty of them this year and they don't bite और स्टिंग। हम क्या किए, उस जो बी होती है मधुमक्खी होते हैं, हम उससे कई बार सट चुके हैं या मतलब स्टिक हो चुके हैं, इसके बावजूद भी वो डंक नहीं मारती हैं। Okay, here the moth arrive at dusk attracted by the light in my rooms. इसके बाद वो गर्मियों के सीजन में क्या होता है, जब हम लोग लोग लाइट जलाते हैं तो जितने भी मोथ, मतलब मोथ क्या कह सकते हैं हम, मोथ एक तरह का एक कीड़ा होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, लाइट को देखकर अट्रैक्ट होके वो एक जगह जुट जाते हैं। Okay, almost swallowed one yesterday. Okay, यानी इस कहानी में कहा जा रहा है कि मैं थोड़ी थाड़ मतलब क्या हुआ, इससे थोड़ा ही बचा, नहीं तो मैं इसको निगल गया होता उस मक्खी को। Okay, must learn to keep my mouth shut, मुझे अपने मुंह को बंद करने के लिए सीखना पड़ेगा ताकि जो मोथ है, मक्खी है, हमारे मुंह में ना घुसे। Moth taste like a mud in case you don't know. Okay, यानी जो मक्खी की टेस्ट होती है लेकिन बेसिकली कैसी होती है, वो एक कीचड़ की जैसी होती है। ओके, लेकिन आप नहीं जानते हैं। I remember seeing I remember seeing a ghazal singer swallow a moth while he was in the middle of a performance. Okay, यानी मैंने देखा है जब गज़ल सिंगर्स होते हैं, गज़ल सिंगर्स एक कीड़ा होते हैं, ठीक है, जो भनभना के गाते हैं, ठीक है, swallow a moth while he was in the middle of a performance. वो किसको सोलो करके किसको चबा गया गज़ल सिंगर, एक मक्खी को चबा गया। ओके, जो कि वो भनभना रहा था। It affected him very badly, ये उसको बहुत ही बुरी तरह से अफेक्ट किया। Never again did he sing with the same freedom and abandon. Okay, और इसके बाद वो मक्खी गाना नहीं गा चुकी, गा सकी, क्योंकि वो जो गज़ल सिंगर था उस मक्खी को बेसिकली चबा गया था या निकल गया था। Okay, always expecting some winged insect to fly into open mouth and interfere with his vocal words. उस समय में क्या होता है, मई जून के समय बेसिकली ऐसे होते हैं कि ज़्यादा मक्खी या कीड़े मकोड़े हमेशा उड़ उड़ते रहते हैं, घूमते रहते हैं। तो क्या होता है, हम लोग हमेशा एक्सपेक्ट करते हैं कहीं हमारे वो मुंह में ना घुस जाएं और हम उसको कहीं से गलती से उसको निगल ना लें। Okay, then after in India इंडिया में क्या होता है, देयर आर मनी पीपल, इंडिया में ढेर सारे लोग हैं, but even more insect, flies, mosquito, ants, bugs of all kinds. Okay, लेकिन आदमियों से ज़्यादा कीड़े मकोड़े, मच्छर, चींटियाँ, बग्स, इन सारे चीज़ों के प्रजाति ज़्यादा हैं। Okay, I have seen a famous wicket keeper, मैंने एक फेमस विकेट कीपर को देखा है कि drop a catch because a fly was buzzing around in his helmet. Okay, यानी मैं फेमस विकेट कीपर को देखा हुआ, कैच को छोड़ते हुए देखा हूँ, क्योंकि एक मक्खी क्या हो रही थी, उसके हेलमेट के चारों बगल भरमना रही थी और उससे वो डिस्ट्रैक्ट होके वो उसने कैच छोड़ दिया। Okay, and a great batsman being bowled because red ants had got into his protective box, beaten him at crucial moments. Okay, यानी जो बैट्समैन था वह एक बॉल बॉलर बॉलिंग कर रहा था, ठीक है, जो एक रेड एंट थी, मतलब एक चींटी थी, उसको क्या कर दी, डिस्ट्रैक्ट कर दी या कहीं काट लिया, ठीक है, उससे डिस्ट्रैक्ट होकर उसने मतलब बैटिंग नहीं कर पाई। Okay, matches have been won and post due to the prevalence of cricket loving sand flies. Okay, यानी सैंड फ्लाइज क्या होता है, मैचेस हैव बीन वन, यानी जो मैचेस हो रही थी वो जीता जीत जीता जा चुका था, ठीक है, and post due to the prevalence of cricket loving sand flies and matches fixer can do not do nothing about insect. लेकिन जो मैच फिक्सर है वह इंसेक्ट के बारे में कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इंसेक्ट को कोई भी नहीं रोक सकता है। ओके, देन आफ्टर क्या होता है, wars too have been won and lost because of them, यानी जो वार भी हुआ है, हमला भी हुआ है, ठीक है, कई ढेर सारे लड़ाइयाँ भी हुई हैं, वह किसके वजह से जीती गई हैं, इसमें बताया जा रहा है कि have been won and lost because of them, मक्खियों की वजह से ही जीती गई है। जैसे कि when Alexander invaded India he did not know, जब अलेक्जेंडर इंडिया में घुसा तो ही डिड नॉट नो, वो नहीं जानता था कि what he was letting himself in for, मतलब वो क्या करने वाला है, ठीक है। समर अराइव्ड, जब समर के सीजन आई, ठीक है, गर्मियों का सीजन आया, and he was stranded in a Sindh desert, अब वो सिंध डिजर्ट में क्या हुआ, घुस गया। Okay, after being stung by scorpion and attacked by the attacked by the swarms of mosquito. Okay, जब वो सिंध डिजर्ट में घुस गया तो वहाँ पर ढेर सारे स्कॉर्पियन रहते थे, ठीक है, और स्वार्म रहते थे और मस्कीटो रहते थे, तो इसके चलते क्या हुआ, वो ढेर सारा उनको काटने लगे। ही डिसाइडेड टू, इसके बाद वह अलेक्जेंडर डिसाइड किया कि नो फर्दर ना made of a tactical retreat to cooler climes. Okay, इसके बाद डिसाइड किया कि मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। ओके, And so summer is here again, और समर फिर से आ जाता है with its million of insect, some benevolent some malevolent. Okay, summer में क्या होता है, मिलियंस ऑफ इंसेक्ट इधर उधर उड़ते रहते हैं। There big fat spider on my wall, यानी मेरे वॉल पर मैं गर्मियों के सीजन में बिग स्पाइडर मतलब बड़े मकड़ी भी देखा हूँ। Okay, technically spider are not insect. Technically spider क्या होता है, वो इंसेक्ट नहीं होते, कीड़े नहीं होते हैं, ठीक है। मकड़ी जो होते हैं कीड़े नहीं होते हैं। Having two legs too many and most of them are pretty harmless. Okay, यानी उनके पास ढेर सारे पैर होते हैं और उनमें से कुछ पैर जो होते हैं काफ़ी बुरे होते हैं। Allow the females to tend to the mothers their kill at the first opportunity. Then after it's said that, ये कहा गया है कि when spider runs up a walls, जब स्पाइडर दीवार के ऊपर चलता है तो it's sign to that rain is coming. Okay, यानी ये साइन है कि बारिश आ रही है। When it is run down a wall and earthquake in the offing. Okay, अगर स्पाइडर कोई है दीवार से नीचे उतर रहा है तो इसका साइन होता है कि अर्थक्वेक आने वाला है। ओके, यानी भूकंप आने वाला है। This is particular spider is very still and has contented look about it. Okay, जो स्पाइडर होते हैं काफ़ी कंटेंटेड दिखते हैं, ठीक है। Probably means he just feasted on her mate. वो क्या होते हैं, अपने जाल के ऊपर खाना को बनाते हैं और खाते हैं। ओके, ये ऑटोमेटिकली बनाते हैं और खाते हैं। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी please subscribe my channel. Thank you so much.